पोर्नोग्राफी का आरोप लगने के बाद Raj kundra के ऊपर मुसीबतों का पहाड़ टूट पड़ा है। बीते ही दिन मुंबई पुलिस जो है Shilpa शेट्टी के घर पहुंची थी उनसे पूछताछ करने के लिए। अब सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार हम आपको बता दें कि Shilpa शेट्टी की तरफ से बड़ा बयान सामने आया है। उन्होंने कहा है कि हॉट शॉट्स के सटीक सामग्री के बारे में उन्हें कुछ नहीं पता था। साथ ही उन्होंने कहा कि हॉट शॉट्स से उनका कोई लेना देना नहीं है। हालांकि इस दौरान वो अपने पति के समर्थन में भी नजर आई। उन्होंने कहा है कि Raj kundra निर्दोष है। आपको बता दें कि विहान जो कंपनी है इन दिनों की, Shilpa शेट्टी भी विहान कंपनी की डायरेक्टर थी, जिस वजह से मुंबई पुलिस उनसे बीते दिन पूछताछ करने के लिए उनके घर पहुंची थी। Shilpa शेट्टी ने दावा किया है कि हॉट शॉट से उनका कोई लेना देना नहीं है। उन्होंने उल्लेख किया है कि इरोटिका पॉर्न से अलग है और उनके पति Raj kundra पॉर्न सामग्री के निर्माण में शामिल नहीं थे। Shilpa शेट्टी ने आगे कहा कि ये लंदन स्थित वांछित आरोपी और Raj kundra के बहनोई प्रदीप बख्शी थे, जो ऐप और इसके कामकाज से जुड़े थे। Shilpa ने दावा किया कि उनके पति निर्दोष हैं। बता दें कि पति पर पोर्नोग्राफी के आरोप लगने के बाद Shilpa शेट्टी भी अलग-थलग दिखाई दे रही थी। वो टीवी शो की शूटिंग पर भी नहीं जा रही थी। इतना ही नहीं, Shilpa ने सोशल मीडिया पर भी अपनी गतिविधियों को कम कर दिया था। Shilpa शेट्टी की फिल्म हंगामा 2 कल शुक्रवार को ही रिलीज हुई है। Shilpa ने हंगामा 2 के पोस्टर को अपने इंस्टाग्राम पर शेयर किया था, साथ ही एक मैसेज भी लिखा था। उन्होंने लोगों से अपील की थी कि वो हंगामा 2 को जरूर देखें। वो अपने पोस्ट में लिखती हैं कि जो कुछ भी हो रहा है उसका असर फिल्म पर नहीं पड़ना चाहिए। इसके पहले मामले में मुंबई पुलिस ने Shilpa शेट्टी का शुक्रवार को बयान दर्ज किया था। पुलिस जानना चाहती है कि Shilpa शेट्टी को उनके पति के इस कारोबार के बारे में कुछ पता था या नहीं। Shilpa शेट्टी ने उनके बंगले पर 5 घंटे तक मुंबई पुलिस ने पूछताछ की है। कोर्ट ने Raj kundra को 27 जुलाई तक पुलिस कस्टडी में भेजा है। kundra ने अपनी गिरफ्तारी को बॉम्बे हाई कोर्ट में चुनौती दी है। इस मामले में पुलिस अब तक 11 लोगों को गिरफ्तार कर चुकी है। आपको हम बता दें कि बीते दिनों क्राइम ब्रांच ने राज के सर्वर को भी बरामद किया था, जिससे पुलिस को कई बड़े सबूत हाथ लग सकते हैं। हालांकि पुलिस ने यह भी कहा कि kundra के गिरफ्तार होने के बाद 21 जुलाई को कुछ जरूरी डेटा डिलीट कर दिए गए हैं। इस डेटा को रिकवर करवाया जाएगा। इसके अलावा जब kundra को नोटिस भेजा गया था तब उनके गूगल और एप्पल स्टोर से हॉट स्टार जैसे ऐप्स को हटा दिया गया था। इसके हटने के बाद kundra ने पॉली फिल्म्स की शुरुआत की थी, जो उनका प्लान बी था। इस पर एडल्ट कंटेंट स्ट्रीम किया जाता था। तो Raj kundra के गिरफ्तारी के बाद से लगातार कई सारे पहलू निकलकर सामने आए हैं, जहां एक ओर पुलिस ने उन्हें 23 जुलाई तक हिरासत में रखा था। उसके बाद कल उनकी कोर्ट में जब पेशी हुई तो कोर्ट के तरफ से यह आदेश दिया गया कि 27 जुलाई तक वो पुलिस की ही कस्टडी में रहेंगे।
ऐसे में उनकी पत्नी और बॉलीवुड इंडस्ट्री की जानी मानी अभिनेत्री Shilpa शेट्टी उनके बचाव में उतरी हैं। उन्होंने कहा है कि Raj kundra बिल्कुल निर्दोष है। बहरहाल जो आगे अपडेट्स आएगा First Bihar सबसे पहले उसको आप तक पहुंचाएगा। धन्यवाद।